दोस्तों, भारतीय रेल की कई सारी ट्रेनें कैंसिल हो चुकी है, तो ऐसे में अगर इन दिनों आप सफ़र करने की सोच रहे हो या तो फिर वैसे अगर ज़रूरी ना हो तो सफ़र ना करें, लेकिन फिर भी अगर आप सोच रहे हो या तो फिर आपकी टिकट आपने बुक कर रखी है तो ऐसे में आपके लिए जानना ये बेहद ज़रूरी है कि कहीं आपकी गाड़ी इन कैंसिल लिस्ट में तो नहीं है। तो आज के इस एपिसोड में मैं आपको यही गाड़ियों के बारे में बताने वाला हूँ, साथ ही कुछ और भी ज़रूरी जानकारी आज के इस एपिसोड में आपको मिलने वाली है। जैसे कि एक नई अपडेट आई है जिसमें कि RT-PCR जो रिपोर्ट होती है, यानी कि कोरोना वाली जो नेगेटिव रिपोर्ट, उससे लेकर आप ट्रेवल कर सकते हो। लेकिन किन किन राज्यों में ये ज़रूरत है, आज के इस एपिसोड में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि इसी तरह हर रोज एक नई जानकारी से खुद को अपडेट रख सको। दोस्तों, इन राज्यों का नाम याद रखें। एक नई रिपोर्ट के मुताबिक गुजरात, गोवा, दिल्ली एनसीआर, उत्तराखंड, राजस्थान और केरला से अगर आप सफ़र कर रहे हो किसी और राज्य के लिए तो ऐसे में आपके लिए RT-PCR report की ज़रूरत हो सकती है, वो भी यात्रा से 48 घंटे के अंदर, यानी कि अगर आप अभी यात्रा कर रहे हो तो अभी से 48 घंटे पीछे की आपकी रिपोर्ट होनी चाहिए, वो भी नेगेटिव रिपोर्ट, तब जाके आप ट्रेन में सवार हो सकते हो या सफ़र कर सकते हो। देखिए, ये जो चीज़ें हैं टाइम टू टाइम बदल रही है, चेंज हो रही है। हो सकता है अभी आप जो वीडियो को देख रहे हो इस वक्त कुछ नई अपडेट आ गई होगी या इससे जुड़ी कुछ और नई नियम जो है बन चुका होगा। तो ऐसे में मेरी आपसे गुजारिश है, आपको यात्रा करने से पहले इसके बारे में पता लगाना है। आप रेलवे की इंक्वायरी नंबर पर भी कॉल करके पता लगा सकते हो, या तो फिर अपने राज्य में कोई जानकार व्यक्ति है तो आप उनसे बात करके भी इसकी जानकारी ले सकते हो। और रही बात, अगर आप किसी भी राज्य से आते हो उड़ीसा के लिए तो आपको RT-PCR की ज़रूरत होने वाली है। दोस्तों, आपके मन में एक सवाल जरूर होगा कि रेलवेज ने साफ-साफ ये कहा था कि हम RT-PCR report को लागू नहीं करेंगे, यानी कि कोविड की नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट जो है वो यहाँ पे रेलवेज ने साफ-साफ कहा था कि हमें ज़रूरत नहीं है सफ़र करने के लिए। तो अब फिर क्यों ये मांगा जा रहा है? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये रिपोर्ट जो लागू हुई है ये इंडियन रेल ने नहीं किया है, बल्कि स्टेट गवर्नमेंट यानी कि हर एक राज्य की राज्य सरकारें जो है उन लोगों ने ये लागू किया है कि अ, मतलब वो अपनी जनता की सेहत का ध्यान रखते हुए उनको फिक्र है, तो उन्होंने कहा कि भाई RT-PCR report की जो रिपोर्ट जो दिखाएंगे उनको ही हम अपने स्टेट में घुसने की इजाज़त देंगे, वरना नहीं। एक और रास्ता आपके पास है, बिना RT-PCR के भी आप ट्रेवल कर सकते हो या किसी राज्य में जा सकते हो। वो ये है कि कोविड की जो वैक्सीन चल रही है, पहली वैक्सीन आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए और दूसरी भी हो जानी चाहिए, यानी कि पहले से काम नहीं चलेगा। दूसरी वैक्सीन कंप्लीट होने के बाद जो कॉपी मिलती है, यानी कि जो सर्टिफिकेट मिलता है, उसको दिखाकर भी आप ट्रेवल कर सकते हो या तो फिर जा सकते हो, यानी कि वो अगर आपके पास है तो आपको RT-PCR की जरूरत नहीं है। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ आखिर कौन-कौन सी गाड़ियाँ कैंसिल हुई है और क्यों हुई है। देखिए, यहाँ पे जो गाड़ियों के नाम और नंबर रहे, ये जो गाड़ियाँ हैं वो कैंसिल हो चुकी है। तो ऐसे में इन गाड़ियों को रेलवे ने क्यों कैंसिल किया? 18 गाड़ियां हैं ईस्टर्न रेलवे की तरफ से जो कैंसिल है। गाड़ियां cancel क्यों हुई? देखिए, रेलवे ने पहले ही कहा था कि ज़रूरत के हिसाब से हम गाड़ियां चला रहे हैं और इस बार रेलवे जो है बंद होने की ऐसी कोई खबर नहीं है। लोगों को जितनी ज़रूरत है उतनी गाड़ियां दी जा रही है। तो यहाँ पे कोविड के चलते, कोविड के डर के चलते बहुत से लोग जो है अपनी टिकट को cancel कर रहे हैं और बहुत कम लोग जो है यात्रा पर निकल रहे हैं। हालांकि ये सही चीज़ भी है, अगर ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो यात्रा करके खुद को खतरे में न डाले। तो ऐसे में ये जो 18 गाड़ियां cancel हुई है, इनके बारे में रेलवे का ये कहना है कि लोगों की कमी थी इन गाड़ियों में, लोग सफ़र नहीं कर रहे थे, इसलिए इन गाड़ियों को cancel किया गया है। तो ऐसे में ऐसा नहीं है कि गाड़ियां पूरा खाली चल रही थी, कुछ गिने चुने लोग तो जा ही रहे होंगे, तो उन लोगों को यहाँ पे परेशानी होने वाली है। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ही जल्दी ये गाड़ियां दोबारा शुरू भी होने वाली है, ऐसा भी कुछ अंदरूनी रिपोर्ट के हिसाब से पता चला है। तो dosto आज के इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। Ummed hai apko ये video achhi lagegi. Video अगर अच्छी लगती है तो video को लाइक करें, इस जानकारी को दोस्तों तक पहुंचाने के लिए video को शेयर जरूर करें। चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।